Hello everyone, welcome to my channel logic Pathshala. Start करते हैं ईवीएस के वन लाइनर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जो हम ईवीएस के क्वेश्चंस पढ़ रहे हैं, देखिए लास्ट टाइम की स्ट्रेटजी यही होती है कि आपने जो भी पढ़ा है अभी तक वहाँ से आप क्वेश्चंस करें, क्योंकि आप क्वेश्चंस करेंगे तो उसकी आपकी प्रैक्टिस बनेगी। तो उस हिसाब से आप अपने एग्ज़ाम के हिसाब से आप सोच सकते हैं कि हाँ आप किस हद तक अपना क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे भाई जो आपके uptet में ज़रूर ही पूछे जाने वाले हैं। इन क्वेश्चंस में से आपको ज़रूर ही क्वेश्चंस मिलेंगे। तो आप पूरी वीडियोस को देखिए ताकि आपको इस पूरी वीडियो का बहुत अच्छे से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके एग्ज़ाम टाइम में। और उसके लिए अगर आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर ये वीडियो लाइक अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक भी करें, ठीक है। लेकिन सब्सक्राइब करके ज़रूर जाए चैनल को ताकि आपको अगली वीडियो जो है उसकी नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आज का है वो है कि सूर्य की हानिकारक किरणों को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है। कौन सा स्तर सुरक्षित रखने का मतलब ये है कि जो सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणें होती है उसको अवशोषित कौन कर लेता है। तो सूर्य से आने वाली किरणों को अवशोषित करने का काम किसका होता है, ओजोन का। और ये जो ओजोन लेयर होती है ये अल्ट्रावायलेट रेस को अवशोषित कर लेती है, यानी सूर्य से जो पराबैंगनी किरणें आती हैं जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह होती हैं उसे ये क्या कर लेती है, अवशोषित कर लेती है, उनको पृथ्वी तक नहीं आने देती। तो भाई ओजोन लेयर जो है वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा, हमारी पृथ्वी के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी है। और ये भी पूछा जा सकता है कि भाई ओजोन लेयर जो है वो किस मंडल में मौजूद है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि हमारी जो वायुमंडल की पांच परतें होती हैं और उसमें से ये समताप मंडल में मौजूद होती है। कौन सी लेयर, ओजोन लेयर। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि कृत्रिम वर्षा के लिए क्या प्रयोग किया जाता है। देखिए एक तो बारिश नेचुरली होती है, लेकिन अगर कृत्रिम बारिश करानी हो तो उसके लिए क्या प्रयोग किया जाता है, तो उसके लिए प्रयोग किया जाता है सिल्वर आयोडाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंसाने वाली गैस है, यानी जिस गैस से हंसी आने लगती है, मतलब ये एक गैस ऐसी है अगर आप इस गैस को आ, किसी भी कमरे में या लोग हैं जहाँ पर वहाँ पर आप छोड़ देंगे तो लोगों को हंसी आने लगती है इस गैस से। तो कौन सी गैस है, नाइट्रस ऑक्साइड। और अगर इसे फॉर्मूले के रूप में पूछा जाएगा तो इसका फॉर्मूला होता है एन टू ओ। तो इसको आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, किसी नदी के प्रदूषण स्तर की माप की जा सकती है। भाई अगर हमें नदी का प्रदूषण स्तर जांचना हो कि नदी कितनी प्रदूषित है तो कैसे जांचना चाहिए, इसकी जांचने की विधि है बी ओ डी यानी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। अगर नदी में ऑक्सीजन की मात्रा पर्याप्त रूप से है, इसका मतलब नदी का जो स्तर है वो ठीक है, अच्छा है। लेकिन अगर उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कम है तो इसका मतलब वो नदी प्रदूषित है। तो नदी के प्रदूषण की माप उसमें विद्यमान ऑक्सीजन से की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? तो जो कृषि को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है वो महत्वपूर्ण तत्व है वृष्टि। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है मध्यमंडल, जिसे इंग्लिश में मीजोस्फीयर कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर में एकदम से गिरावट आ जाती है, तो इसलिए वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में लिंगानुपात कितना है? लिंगानुपात का मतलब हुआ कि प्रति हजार पुरुषों पे महिलाओं की कितनी संख्या है। महिलाओं और पुरुषों का अनुपात ही क्या कहलाया जाता है? लिंगानुपात। तो ये जो भारत में है वो है 940 रेशो हज़ार, यानी प्रति हज़ार मेंस पे जो वुमेन की संख्या है वो कितनी है? 940। और कभी-कभी 943 भी आ जाती है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये ऑप्शन भी आप सही लगा के आएंगे। ठीक है, अगर 943 दिया है, 940 की जगह अगर आपको 943 भी लिख के दिया है तो वो ऑप्शन भी सही माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसान का मित्र किसे कहा गया है? तो किसान का मित्र कहा गया है केचुए को, क्योंकि ये क्या करता है, केचुआ क्या करता है कि जो मिट्टी है केचुआ उसमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके क्या बना देता है, वहाँ पे एक होल क्रिएट कर लेता है, जिसकी वजह से क्या होता है, उस होल की वजह से जो मिट्टी है उसमें हवा, नमी और जो पानी है इस वो मिट्टी क्या करती है, अपने नीचे तक अवशोषित कर लेती है। यानी हवा, पानी, जो नमी है वो मिट्टी के बिल्कुल अंदरूनी सतह तक पहुंच जाते हैं, जो किसानों के फसलों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इसलिए किसान का मित्र किसे कहा गया है? केचुए को कहा गया है। अगला क्वेश्चन है, जीवों के व्यवहार का अध्ययन क्या कहलाता है? मतलब जिसमें हम जीवों के व्यवहार का अध्ययन करते हैं उस विषय को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है इथोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री शैवाल किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो समुद्री शैवाल जो है वो आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है और आयोडीन की कमी की वजह से घेंघा रोग हो जाता है। इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। ये थायराइड ग्रंथि में क्या करता है, हार्मोन्स की कमी कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है, घेंघा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेक। देखिए शेक इस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है, कभी-कभी शेक भी आ जाता है लाइकेन की जगह लिखा हुआ, तो ये नाम भी ध्यान रखिएगा। तो लाइकेन क्या है? लाइकेन एक सहजीवी है। सहजीवी मतलब ये होता है कि क-, जैसे दो जीव हैं जो एक दूसरे को फ़ायदा दे रहे हो, जैसे भैंस और बगुला हुआ तो भैंस बगुले को फ़ायदा देती है, बगुला भैंस को फ़ायदा देता है, तो वहाँ पे सहजीवी संबंध आता है। इसी तरीके से लाइकेन भी सहजीवी संबंध को क्या करता है, प्रदर्शित करता है।
अगला क्वेश्चन है, भारत का चावल का कटोरा जो है वो किस क्षेत्र को कहा गया है? ये यहाँ पे आपसे कोई राज्य नहीं पूछा है, यहाँ पे बोला है कि चावल का कटोरा किस क्षेत्र को कहा गया है, तो कृष्णा गोदावरी डेल्टे को चावल का कटोरा क्षेत्र की संज्ञा दी गई है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक खाद्यान्न उत्पादन करने वाला कौन सा राज्य है? तो सबसे ज़्यादा खाद्यान्न कहाँ पे उत्पादित किए जाते हैं? तो उत्तर प्रदेश में उत्पादित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक औद्योगिक देश कौन सा है जहाँ पे सबसे ज़्यादा औद्योगिकरण विद्यमान है? तो उस देश का नाम है सिंगापुर। तो देखिए यहाँ पे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे, आपको बस क्या करना है, पूरी वीडियो देखनी है अच्छे से, क्वेश्चंस को आप नोट डाउन कर लीजिए या फिर इसका आप स्क्रीनशॉट लेके भी पढ़ सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है नोट डाउन करने का तो कोई बात नहीं, आप स्क्रीनशॉट लीजिए और पढ़िए बाद में, ठीक है। तो क्योंकि आप जब एग्ज़ाम देंगे ना आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी वीडियो से। अगला क्वेश्चन है, किस महाद्वीप में आंतरिक जलमार्ग का सर्वाधिक विकास हुआ है? मतलब ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहाँ पे आंतरिक जलमार्ग का मतलब है जल के अंदर सबसे ज़्यादा विकास हुआ है? तो यूरोप महाद्वीप में सबसे ज़्यादा विकास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन क्यों रहता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चे लोग बुध लगा के आते हैं। वो ये सोचते हैं कि बुध सूर्य के सबसे नज़दीक है तो वो सबसे गर्म होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। सबसे गर्म ग्रह जो है वो शुक्र है। तो इस बात को आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना, क्योंकि ऐसे कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस ना हमें एग्जाम में जाके हमारे नंबर कम कर देते हैं। तो इसलिए आपको ऐसे क्वेश्चनों में कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान रखना है कि सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, शुक्र है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी से निकटतम दूरी पर कौन सा ग्रह स्थित है जिसकी दूरी पृथ्वी से सबसे कम है? तो वो ग्रह भी कौन सा है, शुक्र ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांझ का तारा किस ग्रह को कहा जाता है? तो सांझ का तारा है या फिर भोर का तारा है, दोनों ही किसको कहा जाता है, शुक्र को कहा जाता है। और हमने ग्रहों के बारे में बहुत ही अच्छे से पढ़ा है, आप ग्रहों की वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। उस वहाँ पे हमने सभी ग्रह के इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स कवर अप किए, तो आपको वो वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस महीने में होती है? मतलब जब पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कर रही होती है उस समय पृथ्वी और सूर्य की अधिकतम दूरी कौन से महीने में होती है? तो जुलाई महीने में सबसे अधिकतम दूरी होती है। और अगर न्यूनतम दूरी की बात करें तो जनवरी के महीने में तीन जनवरी को न्यूनतम दूरी होती है और चार जुलाई को अधिकतम दूरी होती है। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी को उसकी काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? मतलब पृथ्वी जब अपनी ही अक्ष पर घूमती है तो उसे कहते हैं घूर्णन, और जब पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है तो उसे कहते हैं परिक्रमण गति। दोनों गति याद रखना, क्योंकि पृथ्वी दो गति की दो गति से घूमती है, एक अपनी ही अक्ष पे घूमती है जिससे दिन रात होते हैं, एक सूर्य के चारों परिक्रमा करती है यानी परिक्रमण गति जिसे ऋतुएं बदलती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिज तेल एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है? तो दोनों ये दोनों चीज़ जो है वो अवसादी चट्टानों में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो ध्यान रखना इसका नाम जो है वो एंजल जलप्रपात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे प्राकृतिक सुरक्षा वॉल्व कहा गया है? तो प्रकृति की सुरक्षा तो हमारी ओजोन लेयर कर रही है, बिकॉज ओजोन लेयर सूर्य से जो भी पराबैंगनी किरणें आती हैं उसे अवशोषित कर लेती है। इसका मतलब वो एक सुरक्षा बल बॉल्व का काम कर रही है, ठीक है। तो क्या आंसर रहेगा इसका? आंसर रहेगा ओजोन परत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? सुपीरियर झील है। तो आपको ध्यान रखना है ये विश्व की है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं? तो ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसमें देशों की संख्या सबसे ज़्यादा है? तो वो महाद्वीप का नाम है अफ्रीका महाद्वीप। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय है लंदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ है? तो पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र जो है वो बेंगलुरु में है। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी किस गैलेक्सी का भाग है? तो हमारे ब्रह्मांड में बहुत सारी गैलेक्सी है, लेकिन हमारी पृथ्वी जो है वो मिल्की वे नाम की गैलेक्सी का ही एक पार्ट है। तो मिल्की वे ध्यान रखना, हमारी गैलेक्सी का जो नाम है वो मिल्की वे है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं है? तो कॉन्टिनेंट है, वैसे तो हमारे सेवन कॉन्टिनेंट है, मतलब सात महाद्वीप है, और उन सातों महाद्वीप में जिस महाद्वीप पे ज्वालामुखी नहीं है और उस महाद्वीप का नाम है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया अपने आप में एक देश भी है और महाद्वीप भी है, तो ऑस्ट्रेलिया की खास बात है। और सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया है और सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है। सबसे अधिक देश कौन से महाद्वीप में? अफ्रीका महाद्वीप में है। तो इन सभी छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है। तो ये थे आज के हमारे one liner questions. I hope आपको वन लाइनर क्वेश्चन से बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। बस आपको पूरी वीडियोस देखनी है, सारी वीडियो कवर अप करनी है और एग्जाम टाइम तक अच्छे से प्रैक्टिस करके पेपर देने जाना है। अब हम कल से स्टार्ट करेंगे हमारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस। तो पहले हम लास्ट ईयर के जो क्वेश्चंस पेपर थे 2017, 16, 15, सारे लास्ट ईयर के पेपर्स के evs के पार्ट पोर्शन कंप्लीट करेंगे, देन उसके बाद प्रैक्टिस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्योंकि evs के पोर्शन देखिए uptet में क्वेश्चंस ना बहुत रिपीट होते हैं, तो लास्ट ईयर के क्वेश्चंस अगर आप कर लेंगे ना तो उसमें से भी आपके तीन चार क्वेश्चंस तो मिल ही जाएंगे आपको। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में एक नई चीज़ के साथ। तो तब तक के लिए थैंक यू सो मच और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए।